एक कहानी जो आपकी सोच बदल देगी, खुद को पहचानो। एक जंगल में एक कौवा रहता था। वह बड़ा ही खुश और मस्ती में रहता था। पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पक्षी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पक्षी के पास गया। उस पक्षी का रंग सफ़ेद था। कौवे ने इस पक्षी से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने हंसकर कहा, हंस। कौवा बड़ा खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर हो और तुम्हारा रंग भी सफ़ेद है, तुम्हें तो ज़िंदगी जीने में बहुत मज़ा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझसे ज़्यादा भी कोई और सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और कहा, कौन है वो जो तुमसे भी सुंदर है? हंस ने कहा, तोता। अब कौवे ने वहाँ से तुरंत उड़कर तोते के पास पहुँचा। अब कौवा उसे देखकर हैरान हो गया। तोते का गला लाल रंग और तोता हरे रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार तुम तो बड़े खुश रहते होगे, तुम इतने शानदार जो दिखते हो। तोता मायूस हुआ और कहा, नहीं, मुझसे भी शानदार और सुंदर तो मोर है। अब कौवा वहाँ से उड़कर मोर को ढूँढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे नहीं मिला। लेकिन कुछ दिन बाद उसे पता चला कि मोर शहर में चिड़ियाघर में है। अब कौवा चिड़ियाघर पहुँचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े से पिंजरे में बंद है और बहुत से लोग इसके साथ फ़ोटो खिंचवा रहे थे। यह देख कौवे को थोड़ी जलन हुई। कौवा मोर के पास गया और कहा, यार तुम्हारी ज़िंदगी में तो मज़े ही मज़े हैं। मोर उदास हुआ और कहा, किस बात के मज़े? मैं भले ही दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी इस बंद पिंजरे में ही गुजरने वाली है। मोर ने कौवे से कहा, यार तुम तो बहुत किस्मत वाले हो, खुले आसमान में जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हो और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जी सकते हो। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना कि ज़िंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ऐसा ज़रूर होगा कि तुलना करके उसके जैसा तो कर नहीं पाओगे और फिर तुम्हारे पास भी वक्त नहीं होगा खुद का कुछ कर पाने का। तो दोस्तों, आज की ये स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।